जय जिनेन्द्र की बंधुओं, बड़ी खुशी की बात है कि आज कैलाश पर्वत पर एक बहुत बड़ी खोज हुई है और एक पूरा का पूरा मंदिर कैलाश पर्वत पर देखा गया है और ये पूरी सैटेलाइट इमेज हम आपको यहाँ पर दे रहे हैं। इसमें पूरा एक दृष्टिगोचर हो रहा है एक मंदिर और इसकी हमने रिमोट सेंसिंग से द्वारा और भी इमेजेस हमने तैयार की हैं जिसमें पूरा क्लियर विजन आ रहा है और वो आपको अभी हम वीडियो में बताएंगे। और आप फिलहाल देखिए, एक बहुत ये पूरा जो है अभी हम परिक्रमा कर रहे हैं, पूरा जो कैलाश पर्वत है और इसी कैलाश पर्वत में यहाँ पर भगवान आदिनाथ ने मोक्ष को प्राप्त किया था। यहीं उनकी निर्वाण स्थली है और यहीं उनकी टोंक बनी हुई है और उनके पुत्र भरत चक्रवर्ती ने इसी पर्वत पर एक स्फटिक का मंदिर बनवाया था, जिसका वर्णन हमारे शास्त्रों में क्लियर कट है और जिसमें चौबीसों तीर्थंकर भगवान की रत्नों की प्रतिमाएं बनवाई थी उस समय भरत चक्रवर्ती ने। उस समय ये मंदिर बनवाया था जब चौबीस तीर्थंकर नहीं थे, जब सिर्फ एक ही तीर्थंकर थे आदिनाथ भगवान। परंतु उनने केवल ज्ञान के बाद ये उनके वाणी में आया था कि आगे तेईस तीर्थंकर और होंगे, कुल चौबीस तीर्थंकर, सारे उनने डिटेल उस समय दिए थे। तो उसको सुन के भरत चक्रवर्ती ने ये मंदिर कैलाश पर्वत पर उनके निर्वाण के जाने के बाद बनवाया था। और ये मंदिर इतना विशाल है और काफ़ी अभी आप देख देखेंगे इसमें पूरा क्लियर दिख रहा है, कैलाश पर्वत पर ही बना हुआ है। जगह भी वही है जो शास्त्रों में वर्णित है, ठीक वही आज खोज हुई है। बहुत बड़ी खोज इसे माना जाएगा। और चिंता की बात इसलिए भी नहीं है क्योंकि वहाँ कोई जा सकता नहीं है और इंसानों का तो प्रवेश वहाँ पर संभव नहीं है। हम लोग बस देख सकते हैं दूर से, वो भी सैटेलाइट इमेज के द्वारा, और वो भी अभी देख पा रहे हैं क्योंकि अभी वहाँ काफ़ी बर्फ़ जमा रहता है हमेशा, तो अभी तो दिख रहा है और बाद में कह नहीं सकते क्योंकि हमेशा पूरा बर्फ़ से ढका रहता है कैलाश पर्वत, तो सारी चीज़ें वहाँ पर अंदर हिडन रहती हैं। और कैलाश पर्वत तो वैसे भी रहस्यों से भरा हुआ है, शिव जी का वहाँ पर निवास है, तो चिंता की कोई बात ही नहीं है। तो बाकी ये है कि मंदिर पूरा दृष्टिगोचर हो रहा है और हम देख पा रहे हैं फिलहाल, तो बहुत खुशी की बात है। और जो शास्त्रों में लिखा हुआ है वो सिद्ध होता दिखाई दे रहा है कि कैलाश पर्वत पर ही आदिनाथ भगवान ने निर्वाण स्थल जो उनका वही है, वहीं उन्होंने निर्वाण प्राप्त किया था। और हम जो लोग देख सकते हैं, और इसका हमने पूरा मेजरमेंट भी लेने की कोशिश की है गूगल अर्थ के द्वारा, और वो हम ही आपको स्क्रीन पे दिखाएंगे कितना क्या क्षेत्रफल वहाँ का बनता है। तो काफ़ी बड़े क्षेत्र में पूरा जो है मंदिर बना हुआ है और स्फटिक मणि के द्वारा बना हुआ है, तो पूरा एक शाइनिंग वहाँ से दे रहा है पूरा मंदिर। और चूँकि वहाँ पर बर्फ़ जमी रहती है हमेशा, उसके बाद भी इतना तो है क्लियर विजन मंदिर का आ रहा है। और जो अभी हमने इमेजेस इसकी जो रिमोट सेंसिंग से जो इमेज बनाई है और वो उसमें और काफ़ी क्लियर विजन आ रहा है। तो अभी हम सुरक्षा की दृष्टि से अभी वो इमेजेस अभी आपको नहीं देंगे, अगले वीडियो में हम पूरा डिटेल देने की कोशिश करेंगे, क्योंकि काफ़ी बड़े वीडियो हमने बनाए हैं इसके। आप फिलहाल तो देखिए, एक साक्षात जैन मंदिर, पूरा का पूरा मंदिर कैलाश पर्वत पर देखा गया है। और भरत चक्रवर्ती ने ये मंदिर बनवाया था कैलाश पर्वत पर, जहाँ पर आदिनाथ भगवान ने निर्वाण को प्राप्त किया था। बहुत बड़ी खोज आज हुई है, सबसे पहले हम आपको अपने चैनल पर दिखा रहे हैं। इसका हम पूरा एक डिटेल वीडियो भी बनाएंगे, जो अभी हम शीघ्र इसके बाद हम पोस्ट करेंगे। बाकी आप अभी दर्शन कीजिए जैन मंदिर के, जो कि कैलाश पर्वत पर स्थित है। इसका हमने पूरा क्षेत्रफल कोऑर्डिनेट भी इसमें दिए हुए हैं स्क्रीन पर, आप भी अपने कंप्यूटर पे देख सकते हैं। और दूसरा इसका क्षेत्रफल भी हमने पूरा एक नापने की कोशिश की है, उसमें पूरा दिखाई दे रहा है। काफ़ी बड़े क्षेत्रफल में ये मंदिर बना हुआ है। आसपास का जो एरिया है, मतलब इस मंदिर के ऊपर जो शिखर है कैलाश पर्वत का, 500 मीटर के लगभग पूरा मेजरमेंट आ रहा है इसका, लगभग आधा किलोमीटर करीब और ऊपर शिखर है। तलहटी से देखा जाए तो 2 किलोमीटर के लगभग ऊंचाई पर ये मंदिर बना हुआ है। और ये मंदिर तो देवों के द्वारा ही संरक्षित भी है, सुरक्षित भी है, यहाँ कोई जा नहीं सकता है, कोई ऐसी चिंता की बात नहीं है। बाकी हम दर्शन तो कर सकते हैं, बड़े आनंद के साथ दर्शन कीजिए।